जहां एक तरफ उत्तर प्रदेश को हरा भरा बनाने के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने करोड़ों रुपए खर्च करके वृक्षारोपण करने के लिए अधिकारियों को निर्देश दिया है, तो वहीं प्रतापगढ़ जिले में वृक्षारोपण के नाम पर महज खानापूर्ति हुई है और करोड़ों रुपए का घोटाला सामने आया है। यह आरोप मैं नहीं बल्कि पूर्व मंत्री और भाजपा के वरिष्ठ नेता ब्रजेश शर्मा ने लगाया है। उन्होंने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को पत्र लिखकर पूरे मामले की जांच की मांग की है, जिसके बाद विभाग में हड़कंप मचा हुआ है। बता दें कि यूपी के चर्चित जिले प्रतापगढ़ में वृक्षारोपण के नाम पर करोड़ों रुपए का घोटाला हुआ है। यह आरोप कोई और नहीं बल्कि पूर्व मंत्री और भाजपा के दिग्गज नेता ब्रजेश शर्मा ने लगाया है। उन्होंने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को एक पत्र लिखा है, जिसमें जिले के DFO वरुण सिंह समेत अन्य अधिकारियों के ऊपर गंभीर आरोप लगाते हुए पूरे मामले की विभागीय जांच की बजाय किसी एजेंसी से जांच कराए जाने की मांग की है। ब्रजेश शर्मा का आरोप है कि प्रतापगढ़ जिले में महज कागजों पर ही वृक्षारोपण का कार्य हुआ है और सगे संबंधियों को इसका ठेका दे दिया गया, जिसके बाद पैसे का बंदर बांट किया गया और आज जिले में कहीं भी न तो हरियाली दिखाई दे रही है और न ही लगाए गए वृक्ष, जिसकी वजह से सरकार के पैसे का दुरुपयोग और गबन किया जा रहा है। आइए सबसे पहले आपको सुनाते हैं पूर्व मंत्री ने क्या आरोप लगाया है, इसके बाद आपको सुनाएंगे क्या कुछ कहा इस पूरे मामले में प्रतापगढ़ के DFO वरुण सिंह ने।
देखिए, वन विभाग देश का ऐसा विभाग है जिस पर हम इस देश की समृद्धि को देखते हैं, और अगर उसमें काम पर्याप्त नहीं हो रहे हैं तो इससे देश भी पीछे जाएगा और वहाँ के लोग भी पीछे जाएंगे, क्योंकि कृषि प्रधान देश है। यहाँ हरी भरी बाग होनी चाहिए, चारों तरफ होनी चाहिए। मुझको कष्ट इस बात का वन विभाग से है कि वन विभाग सारा का सारा खेल कागजी आंकड़ों पर खेल रहा है। जितने पेड़ लगाने चाहिए उतने पेड़ लग नहीं रहे हैं। कटने के बाद लकड़ियां वहां जा नहीं रही हैं। सारा का सारा माल इधर से उधर गायब हो जा रहा है।
क्या
सर, आपकी
क-,
वृक्षारोपण अभियान में भी घोटाला हुआ है?
बहुत लंबा घोटाला हुआ है वृक्षारोपण में। अब वो आंकड़े मैं अपनी डायरी से निकाल करके आपको दे सकता हूं कि इन्होंने लाखों में वृक्ष लगाए हैं और अब वो आधे भी मौके पर, मैं तो आधा ज़्यादा कह रहा हूं, वन बाई थर्ड भी मौके पे आपको नहीं मिलेंगे।
सर इसमें
एक दूसरी चीज़, कि कर्मचारी जो लगाए गए हैं वो अगर पेड़ गाड़ आए हैं तो उसको फिर कभी भी घास निकालने या उसमें जल डालने के लिए नहीं जाते हैं। वो केवल कागज़ पे बिल बनते हैं और कागज़ पर निकल जाते हैं, सरकार के कोष से पैसा निकल जाता है, लेकिन उसका उपयोग क्षेत्र की जनता को कुछ नहीं हो पाता।
लगाया है जो प्रभारी डीएफओ हैं, जो एसडीओ वर्तमान पोस्ट पर है वरुण सिंह, उनके ऊपर डायरेक्ट आपने एलिगेशन लगाया है कि दो 2017 से लेकर 2021 तक जो वृक्षारोपण है पिछले पाँच साल में कहीं धरातल पर नहीं है, कागजों में खाना पूर्ति की गई है।
ये देखिए, नाम से मैं नहीं जाता हूँ, मेरा काम ये है कि विभाग ने जो होना चाहिए था वो नहीं किया है। इसकी सत्यता आप भी उनसे प्रमाणित करा सकते हैं। मैं तो कहता हूँ एक मील के अंदर लगाए गए वृक्षों को और जीवित वृक्षों को गिन लिया जाए, अपना आप दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए।
नहीं, कुछ सगे संबंधियों को भी ठेका दिया गया।
अब ये तो सब करते ही हैं, वो भी कर रहे हैं, अपने लोगों को ही जिनसे सगे संबंधी माने वो भी आते हैं, जिनसे उनकी पटती है, जिनसे उनके कमीशंस ज़्यादा मिलते हैं, जिनसे उनको अपनी बात कहने में अच्छा लगता है, वो सगे संबंधी हो जाते हैं, वो सगे संबंधियों से भी ज़्यादा निकटस्थ हो जाते हैं।
आप
कुछ विशेष लोग ही हैं जिनको लेकर के वो काम कराना पसंद करते हैं।
आपने
नहीं, मैंने केवल मुख्यमंत्री को लिखा है, इसलिए कि मैं बीजेपी का राष्ट्रीय परिषद का सदस्य हूँ और मुझको जिलाधिकारी से पहले जो है अपनी ब्रांच को अवगत कराना ज़्यादा मैंने आवश्यक समझा। उसके बाद फिर आगे की कार्रवाई के विषय में सोचा।
सर, पत्र में एक बड़ी बात आपने लिखा है कि विभागीय जांच नहीं होनी चाहिए, थर्ड पार्टी से जांच कराई जाए।
हाँ हाँ,
ऐसा क्यों?
विभाग
विभाग पे भरोसा नहीं है?
अब मैं बताऊं आपको जिसको नहीं बताना चाहिए था, मैं उसको बता रहा हूँ। एक दिन बन के कुछ अधिकारी आए हुए थे, उनमें वो लोग भी आए थे जिन्होंने कहा मुझको जांच मिली हुई है, सर बताइए कैसे हो। हमने कहा भाई इसमें तो कोई सर को बताने की कोई चीज़ ही नहीं है, उसमें तो सब गिनी गिनाए आंकड़े हैं, उसको जो सही पाओ उसको सही लिख दो, जो गलत पाओ वो गलत लिख दो। ये बात मुझको कहनी नहीं चाहिए थी, लेकिन मैं इसलिए कह रहा हूँ कि बराबर वो परेशान दिख रहे हैं। एक एप्लीकेशन से आदमी परेशान दिख रहा है, विभाग दिख रहा है, इसका मतलब कि कहीं ना कहीं दूध में काला है।
वहीं इस पूरे मामले में जब प्रतापगढ़ जिले के DFO वरुण सिंह से बात करने की कोशिश की गई तो उन्होंने बताया कि प्रतापगढ़ जिले में कुल इस वर्ष सैंतालीस लाख चालीस हजार पौधों का रोपण किया गया है। हालांकि लगाए गए वृक्षों की सुरक्षा के क्या इंतजाम किए गए हैं, इसके सवाल को वह बड़ी ही बारीकी से टाल गए।
जनपद प्रतापगढ़ में माननीय मुख्यमंत्री जी का ड्रीम प्रोजेक्ट रहा है वृक्षारोपण और इस वर्ष इस जनपद में 35 करोड़ वृक्षारोपण इस पूरे प्रदेश में लगाए गए हैं, जिसमें इस जनपद को सैंतालीस लाख चालीस हज़ार का टारगेट अलॉट हुआ था, जिसमें वन विभाग को चौदह लाख अट्ठाईस हज़ार और बाकी सभी विभागों को, जैसे पुलिस विभाग है सात हज़ार और ग्राम विकास है दो तेईस लाख, इस तरह करके सभी विभागों को आवंटित हुए थे लक्ष्य। उन सभी ने काफ़ी, हमारे यहाँ एक जिला वृक्षारोपण समिति, जिसको आप जिला पर्यावरण समिति भी कहते हैं, उसी के तहत सभी सभी विभाग उसके नोडल होते हैं और वो लोग अपना आ, हम लोग अपनी तरफ से उनको टारगेट देते हैं, वो टारगेट अचीव करके हमें रिपोर्ट प्रस्तुत करते हैं।
सर, वृक्ष तो लगाया जाता है लेकिन फिर उसकी रखवाली नहीं हो पाती और पता चलता है कि वृक्ष धरातल पर रह नहीं गए हैं।
नहीं, वृक्ष धरातल पर लगते हैं, बस उसकी सुरक्षा हमारी सबसे बड़ा दायित्व होता है। इसीलिए हमने कहा यह वृक्षारोपण जन आंदोलन है। जन आंदोलन मतलब हम सबसे जुड़ा हुआ है। जित, जितनी हमारे विभागों की जिम्मेदारी है, उतनी यहाँ के हमारे लोगों की भी जिम्मेदारी है कि उसको सुरक्षित करना है। वो हमारा ही, हमारे ही लिए है। वृक्ष कुछ मांगते नहीं हमसे, हमेशा देते हैं। तो वैसे ही हमें भी उनकी सुरक्षा करना कुछ दिनों तक, जब तक वह खड़े नहीं हो जाते। जैसे ही वो सुरक्षित हो जाते हैं तो फिर उनकी आवश्यकता नहीं होती सुरक्षित करने की।
पिछले पाँच वर्षों तो आपने सुना वृक्षों के सुरक्षा के सवाल पर किस तरीके से डीएफओ साहब इसे जन आंदोलन बता रहे हैं। अब आपको बता दें कि पिछले तीन वर्षों में प्रतापगढ़ जिले में कुल एक करोड़ इक्कीस लाख अट्ठावन हजार पेड़ लगाए जा चुके हैं। यदि सरकारी आंकड़ों की बात की जाए तो उसके अनुसार एक पेड़ की कीमत सात रुपये है। इस प्रकार से पेड़ों पर कुल लागत आठ करोड़ इक्यावन लाख छः हजार रुपये होती है। बाकी पेड़ों के रखरखाव के लिए भी सरकार द्वारा पैसा दिया जाता है। अब सवाल यह उठता है कि आखिर इतने बड़े पैमाने पर हो रहे वृक्षारोपण के बावजूद भी प्रतापगढ़ में बंजर जैसे हालात क्यों हैं। यदि आपके क्षेत्र में वृक्षारोपण अभियान सफल है तो कमेंट करके जरूर बताएं। News desk global Bharat Pratapgarh.